हेलो फ्रेंड्स, अगर आपके लैपटॉप का जो Fingerprint scanner है वो वर्क नहीं कर रहा और उसमें कोई एरर आ रहा है तो उसको फिक्स करने के लिए सबसे पहले आपने ये चेक करना है कि उसका ड्राइवर आपके लैपटॉप में इंस्टॉल है कि नहीं। तो ड्राइवर को चेक करने के लिए आपने क्या करना है, विंडोज़ आइकन पे यहाँ पे आपने राइट क्लिक करना है और राइट क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे ऊपर डिवाइस मैनेजर का, इस पर आपने क्लिक करना है। जैसे ही आप डिवाइस मैनेजर को ओपन करेंगे यहाँ पे आपको इस तरह का Fingerprint scanner का ऑप्शन मिल जाएगा। मेरे केस में लिखा हुआ है बायोमेट्रिक ड्राइवर्स आपके डिवाइसेस, आपके केस में हो सकता है कि लिखा हो Fingerprint डिवाइसेस। तो पहले आपको ये चेक करना है, जो पहला स्टेप आपका रहेगा कि जो आपका Fingerprint का ड्राइवर है वो आपके डिवाइस मैनेजर में इंस्टॉल होना चाहिए। अगर वो इंस्टॉल नहीं होगा तो ये आप कुछ भी कर लो ये नहीं चलेगा। इसको फिक्स करने के लिए आप तो ये कर सकते हो, जो पहला स्टेप आप ले सकते हो कि अपने लैपटॉप की जो ऑफिशियल वेबसाइट से इसका ड्राइवर डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लो। दूसरा आप क्या कर सकते हो, अपने विंडोज़ को अपडेट कर लो। जैसे ही आप अपने विंडोज़ को अपडेट करोगे, जैसे कि अगर मैं यहाँ पे सर्च बॉक्स पे लिखूँ अपडेट, तो ऊपर मुझे ऑप्शन मिल जाएगा चेक फॉर अपडेट्स। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ से मेरे को विंडोज़ अपडेट करने का ऑप्शन आ जाएगा और जैसे ही मैं चेक फॉर अपडेट्स पे क्लिक करूँगा तो ये क्या करेगा, विंडोज़ के जितने भी अपडेट्स होंगे और जितने भी आपके मिसिंग ड्राइवर्स होंगे आपके लैपटॉप में वो सबको इंस्टॉल कर देगा। तो पहला स्टेप तो आप ये करो कि मेक श्योर कि आपका ड्राइवर इंस्टॉल होना चाहिए। दूसरा एक जो मेजर चीज़ है जो इसमें हार्डवेयर इशू हो सकता है, जिसे आप हार्डवेयर से भी फिक्स कर सकते हो, इसके लैपटॉप के बायोस के अंदर ना ऑप्शन होता है कि आप उसका जो Fingerprint है उसको रीसेट कर सकते हो। तो उसके लिए सबसे पहले मैं अपने लैपटॉप को शट डाउन करता हूँ। शट डाउन करने के बाद मैं इस लैपटॉप में बायोस ओपन करूँगा। तो बायोस के अंदर ऑप्शन होता है अपने Fingerprint को रीसेट करने का। एक बार इसको शट डाउन होने देते हैं। और एचपी के लैपटॉप में आप इस स्केप की से बायोस सेटिंग्स को ओपन कर सकते हो। तो जैसे कि लैपटॉप शट डाउन हो गया, इसको मैं ऑन करता हूँ। इसको मैंने ऑन किया, उसके बाद कंटिन्यूसली आपने स्केप की को प्रेस करना है। ये एचपी लैपटॉप में बायोस को ओपन करने का आ, की है। इस तरह का ऑप्शन खुलेगा। उसके बाद आपने जाना है इस पे बायोस सेटअप पे, और आप F10 जो की है, ये जो F10 की होती है ये वाली, ये इससे भी बायोस खोल सकते हो डायरेक्टली। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है बायोस सेटअप, F10 से भी आप बायोस को ओपन कर सकते हो। तो मैं एक बार बायोस को ओपन करते हैं, इस तरह का विंडो खुलेगा। आपने जाना है सिक्योरिटी वाले टैब पे और यहाँ पे आपको ना सिक्योरिटी जैसे पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा Fingerprint रीसेट ऑन रिबूट। तो इसको अगर आप टिक करोगे, टिक करके जैसे ही मैं सेव पे क्लिक करूँगा तो ये क्या करेगा, जब भी नेक्स्ट टाइम अभी मैं इसको री, रीबूट होगा तो ये Fingerprint को रीसेट कर देगा। मैंने सेव पे क्लिक किया ताकि ये सेटिंग सेव हो जाए जो मैंने सेलेक्ट करी है, ठीक है। उसके बाद मैंने जाना मेन मेन्यू पे, मेन पे क्लिक किया और यहाँ पे आ जाएगा option save changes and reset, save changes and exit. इस पर मैं क्लिक करता हूँ, यस पे क्लिक करता हूँ।
अब मेरा लैपटॉप जो है वो रीस्टार्ट होगा और रीस्टार्ट होते टाइम वो Fingerprint के सेटिंग्स को भी पूरा रीसेट कर देगा। तो इससे भी आपका इशू सॉल्व हो सकता है। तो आप ये मेथड भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके केस में इस तरह का ऑप्शन खुल के आता है, रीसेट Fingerprint सेंसर, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है press F1 to confirm the reset request और F2 to reject. तो हम F1 को प्रेस करेंगे, ये रहा F1 की, इसको हम प्रेस करते हैं तो यहाँ से अब इसने Fingerprint को एक बार रीसेट कर दिया और इससे भी आपका इशू सॉल्व हो जाएगा।